दानिश अली जी।
बहुत धन्यवाद अध्यक्ष महोदय, आपने मुझे एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा उठाने का मौका दिया। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार हमेशा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करती है, महिलाओं को उनके अधिकार दिलाने की बात करी है। ये देश मिली जुली संस्कृति का देश है। यहाँ पर हर मज़हब के लोग हैं, हर हर किसी का अपना अलग कल्चर होता है। और आप जानते हैं अध्यक्ष महोदय कि कि हमारे देश में बालिकाओं को पढ़ाने में सेकंड प्रायोरिटी हमारे समाज में रहती है। लड़कियों को स्कूल भेजना जो है फर्स्ट प्रायोरिटी अभी भी नहीं है। और ख़ास तौर से ऐसे समाज में जो जो दलित हैं, ट्राइबल हैं, माइनॉरिटीज़ हैं, ख़ास तौर से मुस्लिम समाज में जो है बच्चियों को स्कूल भेजने में प्रायोरिटी उतनी नहीं है। पिछले दिनों ये बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा संज्ञान में आया है कि हमारे संविधान ने ये आज़ादी दी है कि कौन क्या पहनेगा, कौन क्या खाएगा, किस तरीके से रहेगा। लेकिन कर्नाटक के अंदर सरकारी स्कूल में कुछ लड़कियों को इसलिए रोका जा रहा है कई महीने से कि वो जो है अपना सर ढक करके स्कूल जाती हैं। तो क्या इस देश में सर के ऊपर दुपट्टा रखना या या पगड़ी बांधना ये कोई अपराध है? इस बुनियाद पर उन बच्चियों को स्कूल में क्लास अटेंड नहीं करने दी जा रही। वो स्कूल के अंदर तो एंट्री होती है, लेकिन क्लास में इसलिए उनकी एंट्री नहीं हो रही क्योंकि उन्होंने Hijab पहन रखा है, उन्होंने अपना सर जो है ढक रखा है।
के सुरेश जी।
तो मैं आपके माध्यम से सरकार से एक कहूँ चाहूँगा कि इस पर का संज्ञान ले और लड़कियों को पढ़ने से ना रोके, केंद्र सरकार को निर्देशित करना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।